विधानसभा सत्र के 10वें दिन आज प्रश्नकाल में हिमकेयर योजना का मुद्दा गूंजा। दोपहर बाद शुरू हुए सत्र के दौरान प्रश्नकाल में विधायक सुधीर शर्मा, राकेश जम्वाल, इंदर सिंह गांधी, त्रिलोक जम्वाल व रणधीर शर्मा द्वारा मुद्दा उठाया गया।
अभी हाल ही में सरकार ने निजी अस्पतालों में हिमकेयर योजना बंद की और आनन फानन में निर्णय ले लिया गया। और आज जो उत्तर आया है, पहले तो जो मंत्री जी ने उत्तर दिया उसमें कहा कि भाई कोई अनियमितताएं नहीं थी और हमने ये सोचा कि इसको बंद कर दिया जाना चाहिए निजी अस्पतालों में, क्योंकि हमारे अस्पताल बहुत अच्छे हैं इसलिए हमने बंद कर दिया। लेकिन वहीं दूसरी तरफ जब मुख्यमंत्री जी ने उत्तर दिया है तो उन्होंने कहा है कि स्वास्थ्य सुविधाओं में अभी सुधार नहीं हुआ है, सारे के सारे प्रदेश के अस्पताल जो हैं वो रेफरल अस्पताल जो हैं वो बने हुए थे और उसकी वजह से जो है इसको बंद किया गया है क्योंकि देनदारी बहुत हो गई थी और पैकेज बहुत बड़े बड़े जो है वो इन सभी निजी अस्पतालों ने बनाए हुए तो और उसमें अनियमितताएँ पाई गई हैं और उसके लिए हमने कैबिनेट सब कमेटी बनाई है। तो ये सरकार ही के दोनों प्रश्न जो हैं वो विरोधाभासी हैं और ये सभी अस्पताल जो हैं ये एम्पैनल्ड भी हैं सरकार के साथ बहुत लंबे समय से। तो जब इस तरह की जो है वो सरकार से ही जवाब आ रहा है और अभी तक पूरी देनदारी भी नहीं दी गई है तो इनकी एम्पैनलमेंट भी सरकार को रद्द कर देनी चाहिए थी और अपनी सुविधाएं जो हैं वो अभी तक ठीक नहीं हुई हैं तो इसका नुकसान जो है वो सीधे सीधे उन लोगों को है जो अपने उपचार के लिए अस्पताल का रुख करते हैं, चाहे वो निजी हो या सरकारी। व्यक्ति तो वहीं जाएगा जहां उसको लगेगा कि मैं ठीक हो जाऊंगा, वहाँ क्यों जाएगा जहां उसे लगेगा कि मेरा उपचार ही ठीक से नहीं होगा। तो मुझे लगता है विरोधाभासी मंत्री और मुख्यमंत्री जी के उत्तर दोनों आज के इस विषय पर आए हैं और हम तो चाहते हैं कि उनकी एम्पैनलमेंट भी रद्द की जानी चाहिए। सब कमेटी बनी है, अपनी सिफारिशें करे और वो जो है उस पर जनता से भी उसको सुझाव लेने चाहिए कि क्या बात है, किस तरह की जनता जो है वो चाहती है कि उनको सुविधाएं अस्पतालों के अंदर मिलनी चाहिए।
तो मुख्यमंत्री ने इसका कहा और इसको लेकर सर ये भी कहा गया है कि आयुष्मान भारत होता था उसमें तो जांच इसमें हो रही है, तो इसे
देखिए, आयुष्मान योजना तो केंद्र सरकार की है। अब ऐसा तो नहीं हो सकता कि एक व्यक्ति कत्ल करता है तो मैं भी जाकर के कत्ल कर दूँ। हमें तो अपना, इनको तो अपना ढांचा ठीक करना है। और अगर हिमकेयर में अनियमितताएँ पाई गई हैं तो सदन में उत्तर आया, उसमें तो कहा कि अनियमितताएँ पाई ही नहीं गई हैं, तो बाद में मुख्यमंत्री जी ने कहा कि पाई गई हैं, सब कमेटी बना रहे हैं। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि सब कमेटी बन गई, अगर बन गई है तो ये एम्पैनल्ड हॉस्पिटल है, इनकी एम्पैनलमेंट भी रद्द कर दी जानी चाहिए तब तक जब तक कि इसकी पूरी रिपोर्ट नहीं आ जाती, क्योंकि खुद उन्होंने माना है कि बहुत बड़े बड़े पैकेज जो हैं वो निजी अस्पतालों ने बनाए हुए हैं, जो भी मरीज़ जाता है वहाँ पर उसको लूटने के लिए, ना कि उपचार के लिए।
सर इसको लेकर ये।
नहीं, अब उन्होंने कहा कि भाई स्कैन की सुविधा उपलब्ध है, इसमें डायलिसिस की सुविधा उपलब्ध है। अब उसकी सूची तो कहीं जारी हुई नहीं है, ये अस्पताल ने अपने बाहर तो लगाई नहीं हुई है। कोई भी मरीज़ जब जा रहा है तो उसको सीधे कहते हैं कि भैया आपकी तो ये जो स्कीम है ये अब हमारे यहाँ बंद हो गई।
Shimla से कैमरामैन YUGMARG TV।